हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है सांप और नेवला। बच्चों, क्या आप जानते हो कि सांप और नेवला एक दूसरे के दुश्मन होते हैं? तो हमारी आज की कहानी भी एक किसान, एक नेवले और एक सांप की ही है। एक गांव में एक किसान अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहता था। एक दिन जब वह किसान अपने खेतों में काम कर रहा था तो उसे एक छोटा सा नेवले का बच्चा मिला, जो कि बहुत बुरी तरह घायल हो गया था। उसकी ऐसी हालत देखकर किसान उसे अपने साथ अपने घर ले आया। किसान ने नेवले को घर लाकर अपनी पत्नी से कहा कि देखो, मैं किसे अपने साथ लाया हूँ। तो उस किसान की पत्नी बोली, अरे ये तो नेवला है, आप इसे यहाँ क्यों लेकर आए हैं? जानते नहीं कि हमारे घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं? क्या आप जानते नहीं हैं कि नेवला कितना खतरनाक होता है? तो किसान ने कहा, अरे ये तो एक छोटा सा बच्चा है, ये कैसे किसी को नुकसान पहुंचा सकता है? यह किसी का कोई नुकसान नहीं करेगा, बल्कि यह तो हमारे बच्चों के साथ खेलेगा और उनका ध्यान भी रखेगा। तो किसान की पत्नी ने कहा, ठीक है, अगर आप कह रहे हैं तो मैं मान लेती हूँ। अब किसान के बच्चे और नेवला सब मिलकर दिन भर साथ में खेलते और खूब मज़े करते थे। नेवला किसान के छोटे वाले बच्चे का भी खूब ख्याल रखता था। वह उसे झूला झुलाता था, कहानी सुनाता था और गाने सुनाता था। बच्चों, आप भी अपने छोटे भाई बहनों का ऐसे ही ख्याल रखते हो ना? तो वे सब मिलकर खुशी-खुशी साथ में रहते थे और इसी प्रकार उनके दिन बीत रहे थे। किसान तो रोज ही खेत में काम करने जाता था, परंतु उसकी पत्नी घर पर बच्चों के साथ ही रहती थी। मगर एक दिन किसान की पत्नी को भी घर से बाहर पानी लेने जाना था, तो उसने नेवले से कहा कि मैं पानी लेने जा रही हूँ और जब तक मैं ना आऊँ तब तक तुम दोनों बच्चों का अच्छे से ख्याल रखना। तो नेवले ने कहा, ठीक है माँ, आप आराम से जाइए, मैं दोनों का खूब ख्याल रखूँगा। तो किसान की पत्नी ने कहा, ठीक है, मैं थोड़ी देर में पानी लेकर आती हूँ। तो वो तीनों थोड़ी देर तक तो खेलते रहे, लेकिन थोड़ी देर बाद ही उन दोनों बच्चों को नींद आ गई। परंतु नेवला नहीं सोया, क्योंकि उसने माँ को वचन दिया था कि वो उन दोनों बच्चों का ख्याल रखेगा। तो वह वहीं उन दोनों बच्चों के पास बैठकर उनकी निगरानी करता रहा। तभी अचानक, जानते हो बच्चों क्या हुआ? उनके घर में एक बड़ा सा सांप घुस आया।
नेवले ने जैसे ही सांप को देखा, वह उस पर टूट पड़ा और देखते ही देखते उसने सांप के टुकड़े टुकड़े कर डाले और फिर वह घर के बाहर बैठकर माँ के लौटने का इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर बाद जब माँ पानी भरकर लौटी तो उन्होंने देखा कि नेवले के मुंह पर खून लगा हुआ था। खून देखकर माँ तो घबरा ही गईं। उन्होंने सोचा कि इस नेवले ने मेरे बच्चों को मार डाला और उन्होंने बिना कुछ सोचे समझे ही पानी से भरा हुआ घड़ा नेवले के ऊपर दे मारा, जिसके कारण नेवला मर गया। और अब वह दौड़ती हुई अपने बच्चों के पास पहुंची। बच्चों के पास पहुंचकर उन्होंने देखा कि दोनों बच्चे तो आराम से सो रहे थे और वहां पर एक सांप मरा हुआ पड़ा था। वह सांप को देखते ही समझ गई कि नेवले ने तो मेरे बच्चों की सांप से रक्षा की और मैंने नेवले को ही मार डाला और अब वो पछताती ही रह गई, परंतु कुछ ना कर सकी। तो बच्चों, moral ऑफ the story ये है कि हमें हमेशा सोच समझ कर ही फैसला करना चाहिए। जल्दबाजी में किए गए फैसलों से हमारा ही नुकसान होता है। तो आपको ये कहानी कैसी लगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.